हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। CCC practice paper in Hindi का ये सेकंड पार्ट है। इसमें हम क्वेश्चंस कवर करेंगे। इससे पहले पार्ट 1 अपलोड किया है, काफ़ी लोगों का मुझे कमेंट आया है, काफ़ी लोगों ने पसंद किया है उसे और काफ़ी अच्छा रिस्पांस मुझे मिल रहा है। प्लस अगर आपके पास कोई नया सजेशन है, आप कुछ नया चाहते हो CCC exam के प्रिपरेशन से रिलेटेड, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, इससे पहले मैं इसको स्टार्ट करने से पहले मैं एक आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। मैंने आप लोगों के लिए टेम्परेरी वेबसाइट क्रिएट की है। यहाँ पे जाके आप अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं और मेरे सारे वीडियो लेक्चर्स आप यहाँ से देख सकते हैं। ये देखिए, जितने भी हमने प्रैक्टिस टेस्ट ऑनलाइन एग्ज़ाम का जो प्लेटफॉर्म है उसको हमने यहाँ पे इनबिल्ड कर दिया। आप यहीं से जाके अपना प्रैक्टिस टेस्ट दे सकते हैं और जो भी आप एग्ज़ाम देते हो उसकी रिपोर्ट मेरे पास आती है और मैं किसी वीडियो लेक्चर्स में उन रिजल्ट्स को भी डिस्कस करने वाला हूँ बहुत जल्दी। और यहाँ पे एक टैब मिलेगा इस वेबसाइट में, CCC video lectures. आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो अभी तक जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं CCC से रिलेटेड वो सारे के सारे वीडियो लेक्चर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आप यहाँ से डायरेक्टली देख सकते हैं या फिर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करें, वहाँ पे CCC course in Hindi के नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उसमें सारे जितना भी आपका CCC का सिलेबस है उसके पूरे वीडियो लेक्चर्स हमने अपलोड कर दिए हैं। आप वहाँ से एक एक करके देख सकते हैं और आप अपनी तैयारी ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करिए, मैं कोशिश करूँगा रिप्लाई करूं या आपके जो भी सजेशंस होंगे उस पर भी मैं वीडियो लेक्चर लेके आता रहता हूं। अक्सर मैं नाम बताता हूं किसने मुझे कमेंट किया था, क्या रिक्वेस्ट की थी, और अगर मुझे वैलिड लगता है तो मैं उस पर वीडियो लेक्चर्स भी बनाता हूं। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, सुपर computer भारत द्वारा बनाया गया। तो भारत द्वारा जो सुपर computer बनाया गया है वह है परम 10,000। तो answer A Param 10,000 correct answer है। अगला क्वेश्चन है, पहला computer जो भारत द्वारा बनाया गया है, तो इंडिया के थ्रू जो पहला computer बनाया गया है वो सिद्धार्थ ए। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer है और इनमें से नाम आपको सेलेक्ट करना है। एनियाक, ये हमारा आंसर बी करेक्ट आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप अपनी फाइल की सेव डिटेल्स को किस में स्पेसिफाई करते हैं? तो जो आपकी फाइल, जो भी आप अपनी फाइल सेव करते हो तो वहाँ पे जो डिटेल्स स्पेसिफाई करने का मतलब है किसी पार्टिकुलर लोकेशन पे सेव करने के लिए पूछा गया है क्वेश्चन। तो उसके लिए अगर हमें किसी पार्टिकुलर लोकेशन पे सेव करना होता है तो हम यहाँ पे सेव एज डायलॉग बॉक्स का यूज करते हैं। तो यहाँ पे आंसर ए करेक्ट आंसर है।
फिर अगला क्वेश्चन है, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम वो सिस्टम होता है जिसमें जैसे रिक्वेस्ट मिलती है उसी टाइम पे हमें रिस्पॉन्स मिलता है। ऐसे सिस्टम को हम रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। जैसा मैंने अपने वीडियो लेक्चर्स में भी बता रखा है, जो आप ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड वीडियो लेक्चर हमारा है लेक्चर 2, उसमें हमने रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में काफ़ी डिटेल में बताया है। तो जैसा उसमें एग्जाम्पल दिया था रेलवे रिजर्वेशन का, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है ऑनलाइन सिस्टम, ये हमारा रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम है। ओके, तो जैसे आप यहाँ पे किसी वेबसाइट पे क्लिक करते हो इमीडिएट आपको वो चीज़ें दिखती हैं। तो ऑनलाइन सिस्टम हमारा रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। विंडोज़ XP का जारी होने का वर्ष है। तो विंडोज़ XP हमारा 2004 में आया था, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइनक्स में हार्ड डिस्क ड्राइव की प्रथम या मूल डायरेक्टरी को कहा जाता है। तो जो हमारा लाइनक्स विंडोज़ होता है उसमें जो फाइल सिस्टम होता है वो उसमें रूट होता है, और जो हमारी मेन डायरेक्टरी होती है या जो मेन हार्ड डिस्क होती है उसको हम यहाँ पे जैसे सी ड्राइव डी ड्राइव बोलते हैं विंडोज़ में, वैसे वहाँ पे जो ड्राइव होती है, जो पहली ड्राइव होती है या डिस्क होती है उसको हम बोलते हैं रूट। तो यहाँ पे आंसर बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। मेन्यू में सेलेक्ट किए गए कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए प्रेस करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इंटर की, कंट्रोल की, ऑल्ट की, कोई नहीं। तो यहाँ पे जो हमारी इंटर की होती है, मेन्यू में सेलेक्ट किए कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए हम इंटर की को प्रेस करते हैं। जैसे आप कहीं भी किसी भी मेन्यू को सेलेक्ट किया और आप जैसे इंटर की प्रेस करते हैं वो मेन्यू काम करता है। जैसे आप क्लिक करते हैं वैसे आप इंटर की प्रेस कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रिंट करने के लिए कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है। तो प्रिंट करने के लिए आप कौन सा मेन्यू सेलेक्ट करते हैं, फाइल। जैसे यहाँ पे देखिए फाइल में जाएंगे तो आपको प्रिंट ऑप्शन मिल जाएगा, तो फाइल में आपको प्रिंट ऑप्शन मिलता है। तो आंसर ए फाइल, ये करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन जाते हैं, देखते हैं। प्रिंट प्रीव्यू मोड में आप अपने डॉक्यूमेंट की सभी पेजेस देख सकते हैं। तो जब आप प्रिंट प्रीव्यू करते हैं तो वहाँ पे आप डॉक्यूमेंट्स के सारे पेजेस नहीं देख सकते हैं, मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है आप अपने डॉक्यूमेंट की सभी पेजेस देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप केवल उसी पेज को देख सकते हैं जिस पर आप उस समय काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे बी करेक्ट आंसर है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ड टेक्स्ट को इटैलिक बनाया जा सकता है इसे दबाकर। मान लीजिए इसको हमें इटैलिक बनाना है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर कंट्रोल आई, तो यहाँ पे answer A control I. Italic जो थोड़ा सा टेढ़ा सा लेटर अगर हमें लिखना होता है तो कंट्रोल प्लस आई प्रेस करते हैं तो हमारा वो वर्ड इटैलिक हो जाता है। तो आंसर ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। वर्ड में सेलेक्ट किए गए पैराग्राफ को राइट अलाइन करने के लिए यह दबाते हैं। तो यहाँ पे कौन सी की के बारे में पूछा गया है, कौन सी की दबा के हम पैराग्राफ को राइट अलाइन या लेफ्ट अलाइन या सेंटर अलाइन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे तीनों ऑप्शंस को डिस्कस कर ले रहा हूँ। अगर आपको सेंटर अलाइन करना है तो आप ई यूज कर सकते हैं, कंट्रोल ई। अगर लेफ्ट अलाइन करना है तो कंट्रोल एल, और राइट अलाइन करना है तो कंट्रोल are. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो control R, right align. Okay, next question पे आते हैं। एडिटिंग का तात्पर्य है अपने बनाए गए डॉक्यूमेंट को पढ़ना और आगे क्या है ये ऑप्शंस में मिलेगा आपको, अपनी गलतियां सुधारना, उसे प्रिंट करना, उसे सेव करना, उसे डिलीट करना। तो एडिटिंग का मतलब होता है कि हम उसमें कुछ चेंजेस करेंगे, तो मतलब अपनी गलतियां सुधारना। तो यहाँ पे जो आंसर ए है वो करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तुरंत डिलीट किए गए पैराग्राफ को फिर से लाने के लिए अंडू का प्रयोग करते हैं, उसके लिए कौन सी की दबाते हैं। यहाँ पे कौन सी शॉर्टकट की है, तो अंडू के लिए आप कंट्रोल जेड यूज करते हो। तो यहाँ पे answer C, option C control Z correct answer है। ओके, और जबकि कंट्रोल वाई हमारा रीडू के लिए होता है। अगर आपने कंट्रोल जेड कर दिया तो अंडू हो जाएगा, फिर से आपस उसी स्टेज में जाना है तो आप कंट्रोल वाई यूज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को और यहाँ पे फिल इन the blank है, बनाए गए बी पर क्लिक करते हैं। तो अगर आपको सेलेक्ट कोई भी लेटर आप या सेंटेंस सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद आप जैसे बी दबाते हैं तो वो आपका जो यहाँ पे बी दिया रहता है एडिट में, यहाँ पे मेन्यू में, तो जब आप बी प्रेस करते हैं तो क्या होता है, आपका बोल्ड हो जाता है लेटर। तो यहाँ पे answer B bold correct answer है। अगला क्वेश्चन है, MS word में नया पृष्ठ प्रारंभ करने के लिए कौन सी की दबाई जाती है, जानी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, अगर हमें नया पेज क्रिएट करना है, मान लीजिए यहाँ से हमें इस पेज को नेक्स्ट पेज पे लेके जाना है, पेज ब्रेक करना है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, मान लीजिए हमें इस पार्टिकुलर टेक्स्ट को नीचे लेके जाना है, दूसरे पेज में लेके जाना है, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल इंटर प्रेस करेंगे तो ये यहाँ से पेज ब्रेक हो जाएगा। ये पेज ब्रेक से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो यहाँ पे MS word में नया पृष्ठ प्रारंभ करने के लिए कौन सी की दबाई जाती है, तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस इंटर। फिर अगला है, एक टेबल में इनमें से कौन सा ऑपरेशन नहीं किया जा सकता। अगर आपने कोई टेबल डिज़ाइन कर रखी है, ड्रॉ कर रखी है आप अपने वर्ड की फाइल पे, तो आप उसमें क्या क्या नहीं कर क्या नहीं कर सकते हैं वो देखते हैं। एक टेबल में रो इंसर्ट कर सकते हैं, बिल्कुल आप रो इंसर्ट कर सकते हैं। कॉलम को डिलीट या इंसर्ट कर सकते हैं, कॉलम आपका एक्स्ट्रा हो गया तो आप डिलीट कर सकते हैं, कम है तो आप इंसर्ट कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। टेबल को दो टेबल्स में स्प्लिट करना, ये काम आप किस एक टेबल में नहीं कर सकते हैं। तो आंसर सी, टेबल को दो टेबल्स में स्प्लिट नहीं कर सकते, मीन्स तोड़ नहीं सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, पेज फॉर्मेटिंग ऑप्शन डॉक्यूमेंट के कौन से हिस्से में होता है? तो पेज फॉर्मेटिंग ऑप्शन आपको पेज सेटअप में मिलेगा, जहां पे आप जाके अपना अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं, साइज सेट कर सकते हैं। तो ये page setup option D correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ctrl+Y का प्रयोग किया जाता है। तो इससे पहले भी हमने अभी बताया था, सेलेक्टेड टेक्स्ट को रीडू करने के लिए, मीन्स अगर आप Ctrl Z करके अंडू कर देते हैं और वापस उसी स्टेज में जाना है तो Ctrl Y use करते हैं। तो यहाँ पे correct answer A, selected text को रीडू करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस मेनू में आप हेडर और फुटर सम्मिलित कर सकते हैं? तो यहाँ पे हेडर और फुटर सेलेक्ट करने, ऐड करने के लिए आपको व्यू मेनू में जाना होगा और यहाँ से आप हेडर एंड फुटर ऐड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हेल्प के लिए कौन सी की प्रेस करते हैं? अगर आपको किसी भी डॉक्यूमेंट में या किसी भी विंडो पे हेल्प चाहिए, जो पहले से हमारे सिस्टम में स्टोर्ड हेल्प होती है, उसको यूज़ करने के लिए आप F1 की प्रेस करते हैं। तो यहाँ पे answer A, F1 correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी पैराग्राफ को जस्टिफाई करने के लिए प्रेस करते हैं। तो यहाँ पे शॉर्टकट की से रिलेटेड क्वेश्चन है। अगर हमें पैराग्राफ जस्टिफाई करना है, मीन्स लेफ्ट और राइट दोनों से हमें इक्वल सारी लाइंस करनी होती है, उसको बोलते हैं जस्टिफाई। तो यहाँ पे Ctrl J के थ्रू आप उस पार्टिकुलर पैराग्राफ को जिसको आपने सेलेक्ट कर रखा है वो जस्टिफाई होगा, Ctrl+J। अगला क्वेश्चन है, एक्टिव सेल के कंटेंट्स, और यहाँ पे फिल इन the blanks है, में डिस्प्ले होते हैं। ये एक्सेल से रिलेटेड क्वेश्चन है। अगर आप किसी भी एक्टिव सेल, वो सेल होती है जिसको आपने सेलेक्ट किया है, जिस पे आप माउस क्लिक करते हैं तो वो हमारी एक्टिव सेल हो जाती है। उसमें जो भी कंटेंट होता है वो कहाँ पे डिस्प्ले होता है, फॉर्मूला बार। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है सी, फॉर्मूला बार। अगला क्वेश्चन है, एक्सेल में किस विकल्प के प्रयोग से चार्ट क्रिएट किए जाते हैं? तो अगर आपको एक्सेल में आपने कोई टेबल बना रखी है और उसमें आपको चार्ट क्रिएट करना है उस डेटा को यूज़ करके, तो आप यहाँ पे एक ऑप्शन रहता है चार्ट विजार्ड, उसमें जाके आप चार्ट क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे answer A, chart wizard correct answer है। अगला क्वेश्चन है, एक्सेल वर्कबुक में एक वर्कशीट से दूसरे में मूव करने के लिए फिल इन the blank का प्रयोग होता है। तो देखिए, जब एक्सेल सीट हम ओपन करते हैं तो वहाँ पे नीचे देखा होगा आपने सीट 1 यहाँ पे लिखा रहता है, सीट 1, सीट 2, सीट 3 बाय डिफ़ॉल्ट। तो अगर आपको किसी भी सीट में चेंज करना है, एक सीट से दूसरी सीट में जाना है, तो आप क्या करते हैं, सीट टैब, जो यहाँ पे टैब दिए रहते हैं सीट 1, सीट 2, सीट 3, तो उस टैब पे आप क्लिक करते हो। तो यहाँ पे क्या होगा, सीट टैब। तो करेक्ट आंसर है सी, सीट टैब। अगला क्वेश्चन है, पहली बार कब ईमेल भेजा गया? यहाँ पे थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, पहली बार या किस साल में पहली बार ईमेल भेजा गया, कुछ इस तरीके का क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है 1971 में पहला ईमेल भेजा गया था। ओके, तो इस वीडियो लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट सीरीज में जल्दी लेके आऊँगा। आजकल मैं थोड़ा सा बिजी रह रहा हूँ तो प्रॉब्लम होती है, लेकिन मैं जल्दी लेके आऊँगा नई सीरीज़। ओके, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अगर आपके कुछ सजेशंस हैं तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा। कमेंट आप करते हैं तो मुझे लगता है कि आपको वीडियो लेक्चर्स में कुछ कमियां या अच्छाइयाँ जो भी हैं वो आप हमें कमेंट करके बताते रहिए, ताकि मैं अपनी क्वालिटी को और इम्प्रूव करता रहूँगा और मैं आप लोगों के लिए लेक्चर्स बनाता रहूँगा हमेशा, ताकि आप लोगों का बेनिफिट हो सके। और ये कोई पेड कंटेंट नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आप चाहें तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लिया है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा। Okay, thank you for watching.